हेलो एब्रिवन तो आज हम डिस्टस तरने वाले क्रॉस मल्टिप्रिकेशन मेथ़ड साइमल्टेनिस नीनियर रिक्वेशन को सॉल्व करने का यह पॉल मेथड है इसके पहले दो मेथड्स ता वीडियो अल्रेडी अप्लोडेड है सब्सिट्योशन मेथड और अप्लेमिनेशन मेथड उन दोनों के वीडियो का लिंग के स्किप्सन में भी है यह पेयर ओफ लिंएर एक्वेशन है जहां पे पेस और वाई वह वैरेडल है और अवन बी वन चीवन अटो बी तो पेल बी चीडियो यह जो है यह आपका पोइफिशेंट है इन xy और constant term का यहां तोड़ा याद करने हम वापस से कि यह solve even कब था तो a1 by a2 अगर not equal to b1 by b2 तो ही solve कर सकते क्या अगर यह a1 by a2 b1 by b2 के equal हो जाए तो parallel line हो जाएगा solve भी नहीं कर सकते तो आगे बढ़ने मा कोई ज़र्वत है ही नहीं अब देखेंगे इसके लिए हम पो formula कैसे याद रच सकते तो formula भी सीठ जाएगे और याद भी रचना सीठ जाएगे क्यादर मैं इस a1 a2 को चोड़ो start परो लिखना b1 b2 से b1 b2 इसके बाद तर लिखो c1 c2 फिर लिखो a1 a2 और फिर से b1 b2 ज्यान देना क्या लिखना है b1 b2 c1 c2 फिर a1 a2 और फिर से b1 a2 ये ताम दर देना मैंदा पहले इसको और फिर इतना लिख देना इसके वाट क्या है h by ऐसा रिखना y by फिर 1 by ये यहां ऐसे एक्रोस cross multiplication नाम ये इसको so b1 c2 minus b2 c1 फिर यहां c1 a2 minus a1 c2 फिर इसकी वाद a1 b2 minus a2 b1 बहुत लोग बहुत डिफितल रहते हैं ये यातना देटनो ऐसा नहीं भी लिखना चाहते हो नहीं लिखके भी हो सकते है याट अब चाहो कि नहीं हम ऐसा लिखेंगे ने इतना ज्यादा हम डिखना नहीं चाहते हैं इतना ज्यादा बनाना नहीं चाहते हैं तो भी हो सकते हैं लाइक ऐसे a1 x plus b1 y plus c1 equal to 0 a2 x plus b2 y plus c2 equal to 0 अपना याद रखने हैं तरीका हो सकते हैं जिस्तों जैसे याद रखने हैं x by y by and not yet 1 by ठीजा जो है उस्तों मतलो मतलब x है तो x वाला छोड़ दो और बाकी जो है उस्तों left to right cross दो so b1 c2 minus b2 c1 cross undifference अब y है ना तो y वाला तो नहीं या नहीं तो अब c है c1 है c2 इसके right में पुछ नहीं है तो इसी को वापस से right में लो c1 a2 या a2 c1 minus a1 c2 और फिर 1 यानि ये constant term हटाऊ a1 b2 minus a2 b1 ठीक है जिसको जैसे याद रखना सही लगे वो ऐसे रखनो ठीक है तो इसमें सबसे पहले हमें equation इस form में लिख लेना होगा राइट साइड में पूरा 0 इंटो माइनस सेवन या, माइनस दिस इंटो इस माइनस टू. इस टू. माइनस टू. माइनस फो. एट्स को टू. ऐए अब वाई है तो य हटाएंगे फिर से left to right जाएंगे बट y हटाने के बाद इधर से में उझे left to right मिननी रहा है इधर के right side में तो कुछ है नहीं इसी को repeat करेंगे 3 और 9 minus 4 और 9 कितना हुआ minus 4 और 9 minus minus 7 into 3 minus 7 into 3 और यहां हो जाएगा अब 3 into minus 2 minus 9 into minus 5 यहां क्या हो जाएगा h divided by यह 5 और 7 35 हो जाएगा minus minus plus यहां पे minus minus plus हो जाए 8 यहां यह y divided by minus 36 और यह minus minus plus 21 यहां हो जा 1 3 2 minus 6 यहां हो जाएगा plus में 45 ते हो जाए h divided by 27 is equal to y divided by minus 15 is equal to 1 by 39 अब यहां से तो भाई h by 27 भी हमारा इक्वाल हो जाएगा 1 by 39 इससे h is equal to 27 by 39 और h is equal to 9 by 13 ठीक्यां? और y by minus 15 अब यह आया हमारा answer और जैसा हम इसके पिछने method में भी हमनों कर सकते थे वो ही हमनों यहां भी करेंगे by cross multiplication method में हो सकता है answer दलत आ जाए तो क्या करें? answer चेट कर लेते हैं वाला full proof लाने exam में दलत हो नहीं नहीं वाला इसके बाद हम answer में डालेंगे इसको बिठाके यही answer चेट कर लेंगे तो दलत हो ही नहीं सकता 9 by 13 और minus 5 by 13 देट लेते हैं h ता value आया था 9 by 13 और y है minus 5 by 13 क्या यह इन दोनों equation को satisfy करते हैं वो मिलाते हैं तो 3 into this 27 by 13 3 into this किया minus ठीक है और minus है इदर और इदर भी minus तो plus हो जा 25 by 13 add करते इसको तो यह हो जया 52 by 13 यानि 4 पहला वाला तो satisfy कर गया second शेक करते हैं 9 into 9 81 by 13 81 by 13 और इदर minus और minus plus तो यह कितना हो जया 10 हो जया 10 by 13 यानि 91 by 13 तो 7 यह दोनों ही satisfy तर गया यानि हमारा यह जो एंसर आया है cross multiplication method ठेके ना बाकी जो दोनों methods है और अलग एंस solvable reduce तर कि उसको normal में लाना मतलब कि यह 1 by h plus y something है plus 2 by h minus y ऐसा टाइप का equations तब भी वीडियो ता link description में है पूरा simultaneous linear equation का playlist है ता link description में आप देच सकते हो यहाँ जो है आज जो है हम बस cross multiplication method सही देचने वाले और यहाँ इस question में यह 1 है so x minus 3y is equal to 4 है और 3x plus 2y is equal to है 1 तो इस तो simply हम क्या तरते h side में ले आते हैं और right side में लितने हैं 0 ठीक है right side में क्या लितने हैं 0 इसके बाद पर वो same काम है x divided by y divided by 1 divided so यहाँ पर x के पीछे है यह 1 y के यहाँ तो 3 है अब क्या x है तो x वाला छोड़ देते हैं यहाँ है मेरा minus 3 यहाँ है minus 1 multiply हुआ तो 3 अब मैं डारेक लितना हूँ minus यहाँ है 2 और यहाँ है minus 4 so 2 और minus 4 अब देखते हैं y के लिए y के लिए तो right side में है नहीं तो 1 और 3 लित देते हैं क्योंकि यह minus 4 के right side में पुछ है नहीं अब यहाँ minus 4 से यह हो जा 3 minus 12 minus 1 के साथ यह minus 1 अब 1 divided by तो फिर तो यह यहाँ से होगा 1 into 2 तो 2 देते हैं सिधा और 3 into minus 3 minus भी यह ध्यान देना so minus 9 तो यहाँ h equal to क्या हो जा 3 minus minus plus 8 यहाँ पे y divided by minus 12 plus 1 यहाँ 1 by 2 minus minus plus 9 h divided by 11 y divided by minus 11 and 1 by 11 यहाँ से जहाँ मिल रहा है कि h by 11 is equal to 1 by 11 देफर h equal to 1 and y by minus 11 is equal to 1 by 11 so y equal to minus 1 so h equal to 1 and y equal to minus 1 यह हो जापना answer मिला लेते हैं इसको 1 और minus 1 से the h equal to 1 and y equal to minus 1 तो यह कितना 1 plus 3 यानि 4 पहला वाला सही है दूसरा वाला देट लेते हैं 3 into 1 plus 2 into minus 1 3 minus 2 1 यह भी आजा सही यानि अपना answer सही है अब देटेटे है अब देटेटे है next question तो क्या है कि solve the following pair of linear equation using cross multiplication method वही question है values अलग है बस 7th minus 3y और इसको लिपते हैं minus 3 into minus 1 minus 3 into minus 1 किना होजा 3 minus यहां से minus 6 और minus 3 minus 6 और minus 3 होजा 18 ठीक है is equal to अब इसके लिए यानि देटे है 7 और 4 तो y divided by क्या होजाएगा minus 3 और 4 minus 12 minus 3 और 4 minus 12 ठीक है और यहां पे minus यह होजा minus 7 minus of minus 7 कितना होजा है plus 7 होजा minus of minus 7 यानि plus 7 तर देंगे बाद यह यह minus 1 और 7 बंटिप्लाई होजा अब यहां पे 1 divided by 1 divided by 7 into 6 minus 42 minus 4 into 3 4 into 3 क्या होजा minus 12 4 into minus 3 minus 12 तर यहां धल यहां यहां Kita यहां यहां मेरा РЕदस दिवाइदेड़ बाई म मैनना स्टीक के यहां I यहां यहां एनद मैना स्टीस तर यहां i यहां गरते हैं x by minus 15 is equal to 1 by minus 30 जो कि हो जाएगा x equal to minus 15 by minus 30 x equal to 1 by 2 जा कि हो जाएगा y is equal to minus 5 y by minus 5 is equal to minus 1 by 30 या 1 by minus 30 यही की बाद minus 5 by minus 30 यह आजा मेरा 1 by 6 इसको put करके देख देते हैं कि answer जो आया वो सही आया या नहीं आया x equal to half y by 2 1 by 6 यहां पर डालते हैं so 1 by 2 यानि 7 by 2 minus 3 into 1 by 6 means 1 by 2 या जा 6 by 2 जो कि है 3 तो सही है यह वाला 4 into x ता वैल्यू है half minus 6 into 1 by 6 यह वो जा 2 minus 1 यानि 1 यह भी सही है तो दोनों answer भी सही आया है तो आप speed में तर सकते इसको चुचिए अवर बलती हुआ तो आप answer चेट कर सकते हो तो आज हमने cross multiplication में तर क्या है कौन सा है उसका formula क्या से याद रखना है इस पर तीन portion भी कर लिया है बाकि simultaneous linear equation पर लिंक है यह description में तो पूरा simultaneous linear equation आपका हो जया बस word problem अभी तर बाकी है ठीक है वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें और लोग को share करें और इस portion का answer पर्मेंट में बताएं और चैनल को subscribe पर लेना अगर अभी तर नहीं किया है तो चलो थैंक्यो